दोस्तों, जब भी हम कभी उद्योग धंधों की बात करते हैं तो आपके मन में एक परिकल्पना जो है शुरू हो जाती है, ये कि भाई मशीन कैसी होगी, कहाँ से मशीन लाएंगे, तरह तरह के सवाल होते हैं और उन्हीं सवालों का हल लेकर आए हैं आज हम Small Business Solutions में। Small Business Solutions नाम भी जो है उसी मुताबिक है। छोटे छोटे लघु उद्योग और धंधों का जो है ये झारखंड का सबसे बड़ा जखीरा है, जहां पर बहुत तरह की मशीनें हैं। और रांची में हूं इस वक्त और देखिए जो बिजनेस में जो मशीनें होती हैं वो किसी प्रश्न पत्र या फिर आप ले लें पजल्स की तरह ही होती हैं, जिसका आंसर शीट जो है तो आपको बड़ी मेहनत से तैयार करना पड़ता है। उसमें आपको सूझबूझ की जरूरत पड़ती है, आपको एक अच्छा खासा नॉलेज की जरूरत पड़ती है। तो आइए आज कुछ आइडिया लगेगा, कुछ मशीनों के बारे में हम बताएंगे जो यहाँ पर दिख रही हैं। बहुत सारी मशीनें हैं, लेकिन उनके बारे में बात करने से पहले हम पहले स्वागत कर लें जो हमें अटेंड कर रही हैं। नमस्कार, Small Business Solution से हैं, क्या नाम हुआ?
नमस्कार सर, मेरा नाम खुशबू कुमारी हुआ सर।
जी खुशबू जी आज बताएंगी यहाँ पे सारी मशीनों के बारे में। हालांकि यहाँ पे पेपर कप की मशीन है और पेपर, पेपर प्लेट की भी मशीन है, लेकिन उस पर मैं बात नहीं करूंगा खुशबू जी। उसके अलावा आपके पास अलग-अलग टाइप के मैं मशीनें देख रहा हूं।
जी बिल्कुल सर, आपको हमारे पास 50 प्लस मशीनें मिल जाएगी।
जी हम्म जी आइए थोड़ा सा शुरुआत करते हैं, इधर से शुरुआत करें थोड़ा, क्योंकि जो मशीनें मैंने बहुत कम देखी हैं उसके बारे में थोड़ा सा मैं जानना चाहूंगा।
जी बिल्कुल। जी सर,
ये कौन सी मशीन है?
ये हमारा non woven bag semi automatic machine है सर। जी, ये आपका फैब्रिक का बैग बना देगी।
अच्छा, ये क्या काम करती है? अच्छा, यानी कि वो जो प्लास्टिक के पॉलिथीन्स जो है हर जगह बैन हो रहे हैं, तो कहने का मतलब कि जो कपड़े वाले झोला होते हैं, जी, वो एक बड़ी मशीन भी आती है, ये छोटी वाली वर्जन है।
जी जी जी, कपड़ा वाला झोला। हाँ, ये सेमी ऑटोमेटिक, इसका फुल्ली ऑटोमेटिक सेटअप आता है, वो बड़ा सेटअप आता है।
अच्छा, ये क्या कितना खर्चा पड़ता है?
जी बिल्कुल।
वो तो बहुत खर्चा पड़ता है,
ये आपका 2 लाख का सेटअप में आपका बन जाएगा।
उसमें तो बीस लाख रुपए लगते हैं।
हाँ, वो 20 से 30 लाख लगता है सर।
यानी कि छोटे बजट में अगर वो कारोबार शुरू करना हो तो ये इन मशीनों से शुरू किया जा सकता है।
ये मशीन आप ले सकते हैं। जी जी
इधर भी एक चमचमाती मशीन मैं देख रहा हूं, ये क्या है?
जी जी, ये आप देख सकते हैं, ये पानी पूरी मशीन है।
पानीपुरी गोलगप्पा बनाने वाली।
जी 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 बिल्कुल।
अच्छा, ये मशीन से भी बन, बन जाती है।
जी, एक बार में ही मतलब एक घंटा का इसका प्रोडक्शन कैपेसिटी रहता है 5000 पीस।
अच्छा, हाँ, पांच हजार पीस एक, क्या बात है।
बिल्कुल सर।
आ, ये ये भी उसी के पार्ट है।
ये हमारा, ये हमारा मोमोज का जो, अ, सीट बनता है, उसका जो फिलिंग के लिए जो बनता है गोल सा सीट, उसके लिए ये मशीन है, पू-, पूड़ी बनाने के लिए।
हम्म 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 हम्म
जी सर।
अच्छा, वो जिसमें पैक किया जाता है वेजिटेबल्स वगैरह गोल।
जी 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 जी
अच्छा, मैदा से।
जी सर।
चलिए, बहुत बढ़िया। ये तो पल्वराइजर है, सब बहुत लोग जानते हैं, लेकिन ये जब कुछ यूनिक मशीनें हैं।
ये हमारा पल्वराइजर मशीन है। जी जी, ये जी सर, ये अगरबत्ती मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है सर।
ये वाली भी लगता है अगरबत्ती मशीन है। जी
इसमें एक घंटा का जो प्रोडक्शन होता है वो 10 केजी से 12 केजी तक आपका आराम से हो जाएगा।
हम्म अच्छा
इसमें आराम से आप प्रीमिक्स पाउडर डाल सकते हैं और यहाँ पे आप बम्बू स्टिक फिट कर दीजिए, ऑटोमेटिक आपका, अ, स्टिक बना के निकाल देगा, अगरबत्ती बन के रेडी हो जाएगा।
हम्म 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 इसकी क्या कॉस्ट पड़ती है?
ये आपका 70,000 में आपका आ जाएगा और अभी डिस्काउंट चल रहा है तो आपको और भी ऑफर मिल जाएगा सर।
अच्छा, और वो जो बड़ा बढ़िया लगा पानी पूरी वाला, उसकी क्या पड़ती?
वो आपका 45,000 का प्राइस है सर।
पैंतालीस हजार की?
जी जी, 45,000 स्टार्ट है।
भाई मात्र पैंतालीस हजार में वो बिजनेस शुरू कर सकते हैं, क्या बात है।
आ, इधर तो पेपर प्लेट का सेक्शन है, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पर भी कुछ मशीनें हैं।
जी जी जी।
आ, ये वाली पैकिंग मशीन है ना?
ये हमारा पाउच पैकिंग मशीन है, इसमें आप 10 ग्राम से लेके 100 ग्राम तक आराम से कोई भी सामान को पैक कर सकते हैं सर।
जी जी, यानी कि कोई भी आप बिजनेस कर रहे हैं, कुर, कुरमुरे, कुरकुरे है ना, उन सब में ये बड़ा काम देगा।
जैसे जी जी जी, मिक्सचर वगैरह सारा कुछ, बिल्कुल सर, मसाला वगैरह सारा कुछ पैक कर देगा।
इसमें जी मसाला वगैरह, चना, बेसन, सत्तू कुछ भी आप इसमें करें, और इसी की जरूरत पड़ती है आपको जब भी आप ब्रांडिंग की बात सोचते हैं तो इस तरह की मशीनों की जरूरत पड़ेगी।
जी जी बिल्कुल।
यहाँ पर भी दो मशीनें मैं देख रहा हूँ, ये वाली, ये क्या है?
जी सर, ये हमारा मोमोज का मशीन है, राउंड शेप में, राउंड शेप में जो मोमोज बनता है उसका ये मशीन, और मोमोज को फिल करने के लिए जो वेजि, वेजिटेबल कटर मशीन आता है वो वेजिटेबल कटर मशीन है ये सर।
अच्छा, हम्म, अच्छा, मतलब जो मोमोज खाते हैं लोग वो भी मोमोज पूरी रॉ मटेरियल जो है लेके जो छानने से पहले तक या फिर पकाने से पहले तक जो मटेरियल होती है वो पूरी जो फिल के साथ, फिलिंग के साथ, वो सारा इसमें हो जाएगा।
जी जी, इसमें हो जाएगा।
क्या बात है भाई, हर चीज।
इसमें आप आराम से वेजिटेबल चॉप कीजिए, वहां पे हॉपर में डाल दीजिए, ऑटोमेटिक ये मशीन मोमोज बना के निकाल।
हाँ, हम्म, वो फिल करके निकाल देगी।
बिल्कुल सर।
क्या बात है, मतलब मशीनें कितनी तरह के आ गई हैं, जरा आप सोचिए। बहुत बढ़िया। और पीछे मुझे लगता है कि नोटबुक मशीनों के पार्ट है।
जी जी जी, ये नोटबुक का मशीन है सर, ये सेमी ऑटोमेटिक में मशीन है।
जी जी, नोटबुक में तो तीन चार तरह की मशीनों की जरूरत पड़ती है ना, क्या क्या एक बार बता दें।
जी जी, उसमें उसमें तीन टाइप का मशीन होता है, एक आता है मैनुअल में, एक आता है सेमी ऑटोमेटिक में और एक आता है फुल्ली ऑटोमेटिक में।
हम्म हम्म
ये जो हमारे पास अवेलेबल है ये सेमी ऑटोमेटिक में मशीन है, और इधर साइड में देख सकते हैं ये छोटा वाला है जो वो डाब प्रेस मशीन है, और इसका और एक सेटअप है ये स्टिचिंग मशीन।
हम्म जी, अच्छा, हाँ, ये जी, ये सेमी ऑटोमेटिक हो गई, स्टिचिंग हो गई।
तीन मशीन का सेटअप आता है सर। जी, सेमी ऑटोमेटिक हो गई। जी सर।
और उसके बाद एक जो उसकी एज मशीन भी आती है ना, ऑटोमेटिक में आती है।
हाँ, वो ऑटोमेटिक में आती है सर। जी, ऑटोमेटिक में चार मशीन होते हैं, एक कटिंग मशीन होता है और एज स्क्वायर मशीन होता है, सीलिंग एक पैकेजिंग मशीन होता है और एक स्टिचिंग मशीन होता है, फुल्ली ऑटोमेटिक।
हाँ, आमतौर पे नोटबुक वाली फैक्ट्री खोलने के लिए चारों मशीन की अगर बात करें, कितना इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ जाती है?
जी जी, वो लगभग आपका आठ लाख से स्टार्ट है, बारह लाख तेरह लाख तक चला जाएगा सर।
चला जाता है।
फुल्ली ऑटोमेटिक आपको पूरा सेटअप मिल जाएगा।
अच्छा अच्छा, कुछ ऐसे भी छोटे-छोटे यहाँ मशीन हैं जो सस्ते हो, बहुत सारे लोग जो बेरोजगार होते हैं, जिन्हें रोज कमाना है, खाना है, उनसे वो शुरुआत कर लें, जिनके पास 10 लाख 12 लाख नहीं है लेकिन कुछ हजार हैं, उनके लिए क्या आइडियाज है?
जी सर, पच्चीस हजार से आप हमारे पास, हमारे कंपनी से आप आराम से बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं।
जी जी
उसके लिए पेपर प्लेट मशीन है सर, आप वहां से जी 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 मैनुअल वाली जो मशीन है वो आप पच्चीस हजार से स्टार्ट कर सकते हैं।
जी, अच्छा, पेपर प्लेट वाली वो जो मैनुअल वाली वहां दिख रही है। जी, अच्छा, ये हो गई पेपर प्लेट की।
जी जी सर,
देखिए ये वाला, ये इसमें क्या है, कहीं मोटर वोटर नहीं है, आप अपना दिन भर तैयार करो और माल को रेडी करके मार्केट में सेल करो।
कुछ भी मोटर का कोई बिजली की आवश्यकता नहीं है। जी सर, बिल्कुल सर। और अभी हमारा ऑफर चल रहा है तो इसमें भी डिस्काउंट मिल जाएगा आपको।
चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा, इसमें भी डिस्काउंट मिल जाएगा।
बिल्कुल सर, ये आपका पच्चीस हजार का है, आप आइएगा तो आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा सर।
ये कितना पड़ता है? पच्चीस हजार। जी चलिए, वो तो बाकी आप कॉल पे जो है डिटेल ले लें। ये वाली क्या है?
ये जो पास्ता मशीन होती है, पास्ता के, जी जी, ये पास्ता मशीन है सर।
पास्ता मशीन। अच्छा।
पास्ता मशीन में ऊपर में हॉपर लगता है यहाँ पे मैदा डालने के लिए, तो उसके लिए सर ये हॉपर है।
हम्म हम्म। ये पास्ता बना के दे देगी। ये जो पास्ता मशीन है मैडम, ये ये कितने की आती है?
ये आपका एक लाख तीस हजार से स्टार्ट है, बाकी आप जितना प्रोडक्शन कैपेसिटी लेंगे उस हिसाब से प्राइस रहेगा सर।
हाँ। अच्छा, केवल पास्ता बनाएगी।
बिल्कुल सिर्फ पास्ता, पास्ता माइक्रोनी उसका जो भी वैरायटी होता है पाँच छह शेप का, हाँ जी सर, बिल्कुल सर,
अच्छा, उसमें अलग अलग डाई आते होंगे जी, अलग अलग डाई से आप अलग अलग प्रोडक्ट तैयार कर लेते हैं।
शेप के बना सकते हैं। जी सर,
और इधर भी देखिए, छोटे उद्योग धंधों की बात कर रहे थे तो देखिए ये भी है, रुई बाती मशीन बोलते हैं जी।
बिल्कुल सर। ये आपका तेईस हजार से स्टार्ट है सर।
और, जी, और ये सीलिंग मशीन हो गई।
ये राउंड शेप में बनेगा, ये आपका लॉन्ग शेप में बनेगा।
अच्छा, ये भी उसी का पार्ट है।
हाँ, दोनों सेम मशीन है, ये राउंड वाला है, वो लॉन्ग वाला है।
अच्छा, लॉन्ग वाला की क्या कीमत है रुई बाती?
वो आपका तीस हजार में आ जाएगा सर।
तीस हजार में।
जी
यानी कि आपने जब देखा होगा कि जो दिए में रुई डालते हैं वो एक लंबी वाली आती है, एक गोल वाली आती है, तो दोनों तरह के मशीन यहाँ पर मौजूद है।
जी।
और इधर तो पूरा पेपर कप का है, पेपर कप में हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर बात करेंगे। अच्छा, तो अभी और क्या क्या मशीनें हैं?
सर हमारे पास और एक मशीन है, ऑयल एक्सपेलर मशीन, जिसमें आप आराम से तेल निकाल सकते हैं सर।
हम्म। जी, वो तो ऑयल एक्सप्लोरर बहुत पॉपुलर मशीन होती है।
बिल्कुल सर।
आजकल मार्केट में कोल्ड प्रेस ऑयल मिल बहुत ज्यादा पॉपुलर है। वो, वो मतलब कहने का मतलब वही वाले ऑयल मिल है आपके पास?
जी जी बिल्कुल सर, वही है।
जी, मतलब सरसों हो और भी जो बादाम हो, सूरजमुखी का तेल हो, सब चीज वो उसमें से तेल वगैरह निकाल सकते हैं।
बिल्कुल सर, सारा कुछ हो जाएगा सर।
ये किस चीज की मशीन है?
ये हमारा इडेबल टी कप का मशीन है सर। अगर कुछ आप न्यू बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इडेबल टी कप का मशीन ले सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
जो बिस्किट का कप आता है वो ये इसमें बिस्किट का कप बनेगा सर।
अच्छा, जब भी हम लोग मेले वगैरह में जाते हैं तो देखते हैं आजकल चला हुआ है वो, चाय के साथ साथ खा जाओ कप भी, वही वाली है।
हाँ जी सर, जी सर। हाँ हाँ वही मशीन है सर। जी बिल्कुल सर।
अच्छा, तो ये इसका क्या प्रोडक्शन है?
ये आपका एक मिनट में मतलब इसमें कैविटी आता है, अलग अलग कैविटी का आता है।
हम्म हम्म। अच्छा, ये इस टाइप का दिखाएं जरा वहां पे।
हाँ, जैसे ये बारह कैविटी का है, वो आपका बत्तीस कैविटी का है।
अच्छा,
ये बारह का आता है, चौबीस का आता है, बत्तीस का आता है, चालीस का आता है।
ये वाली चाउमीन मशीन हो गई ना?
जी सर, ये मशीन जो है ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन है सर।
जी।
इसका फुल्ली ऑटोमेटिक में भी मशीन आता है।
हम्म।
ये जो आप देख रहे हैं ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन है।
अच्छा, सेमी ऑटोमेटिक में, फुल्ली ऑटोमेटिक में मतलब जो इसके साथ कंपोनेंट्स लगते हैं वो नहीं लगेंगे, जैसे कि इसके साथ मिक्सर भी एक यूज होती है ना?
जी सर। हाँ हाँ, इसमें मिक्सर मशीन देखिए सब में, जी जी मशीन अवेलेबल है सर, आप देख सकते हैं।
जी, देखिए मिक्सर वहां पे है ना? जी जी।
मिक्सर मशीन सब में लगता है सर, मतलब आपको डो बनाने के लिए मिक्सर का तो जरूरत पड़ेगा, तो उसके लिए आपको मिक्सर मशीन लेना पड़ेगा।
अच्छा। जी।
फुल्ली ऑटोमेटिक में ये होगा और सेमी ऑटोमेटिक में डिफरेंस बता देती हूँ।
हम्म। जी।
ये सेमी ऑटोमेटिक जो मशीन है, यहाँ से जो सीट बनाएगा उसको फिर से यहाँ से डाल के फिर से तीन चार बार इसको रिपीट करना पड़ेगा, ठीक है।
हाँ, वो रिपीट करना पड़ता है।
हाँ, और ऑटोमेटिक में आप एक बार डाल दीजिए, जितना आप पतला बनाना चाहेंगे एक बार में ही ऑटोमेटिक आपका बन के निकल जाएगा सर।
अच्छा। ओ, क्या प्राइसेस में क्या फर्क होता है?
जी प्राइस, ये जो मशीन देख रहे हैं सर, ये मशीन का दाम पचासी हजार से स्टार्ट है सर।
जी। अच्छा, पचासी हजार से।
जी सर।
और वो कितना पड़ जाती है?
फुल्ली ऑटोमेटिक जो मशीन है वो आपका एक घंटा में 250 केजी प्रोडक्शन देगा। तो उसका ये वाला आपका 60 से 60 केजी तक देगा सर।
अच्छा, और ये वाली साठ के जी तक दे देगा।
जी जी जी। तो इसका प्राइस पचासी हजार है और जो फुल्ली ऑटोमेटिक है वो 250 केजी पर आवर देगा, तो उसका प्राइस सर दो लाख पचास हजार है सर।
अरे वाह, मतलब चाउमीन उद्योग भी देखिए एक बेहतर कारोबार बन चुका है।
जी
और उसके लिए जो है शुरुआत करना हो तो मेरे ख्याल से सेमी ऑटोमेटिक से शुरू कर सकते हैं और उसके बाद आप फुल्ली ऑटोमेटिक पे भी अगर आना चाहें तो यहाँ से आराम से आ जाएं।
बिल्कुल सर।
बहुत तरह की मशीनें, एक बार मैं चाहूंगा कि ज़रूर आप विजिट करें। और मैं भी यहाँ पे पहली बार आया हूँ। और हालांकि Small Business Solutions जो आप देख रहे हैं ये रांची में कितने दिन पहले यहाँ पे ओपन हुई है?
ये आपका 2021 से ओपन है सर। जी जी।
2021 से है। ये किस एरिया में पड़ता है?
ये हमारा रांची बूटी मोड़ में पड़ता है, एकता नगर में सर।
अच्छा, बूटी मोड़ आने के लिए नजदीक का बस स्टैंड या फिर रेलवे स्टेशन कितनी दूर है?
जी। रेलवे स्टेशन हमारा जो पड़ता है वो रांची रेलवे स्टेशन सबसे नजदीक पड़ता है और बाकी बस स्टैंड आपका बूटी मोड़ ही बस स्टैंड है।
हम्म हम्म। अच्छा, तब तो बहुत बढ़िया है।
जी जी, डायरेक्ट आप बिल्कुल सर।
मतलब बूटी मोड़ बहुत फेमस जगह है। अब बूटी मोड़ से यहाँ किस एरिया में है?
ये एकता नगर में है सर।
एकता नगर में।
जी
तो बहुत सिंपल सा विजिट करें। फिलहाल चलिए थोड़ा सा ऑफिस भी दिखाया जाए Small Business Solutions का।
बिल्कुल sir.
और झारखंड में ये मशीन का सबसे बड़ा जो है मैन्युफैक्चरर के यहाँ मैं आया हूँ, जो मशीन बनाते हैं लघु उद्योग का। और देखिए सब अलग अलग सेक्शंस हैं, यहाँ पे कुछ लोग अपने काम में व्यस्त हैं। एक्सक्यूज मी मैम, नमस्कार।
यस सर, नमस्कार।
<laughs> आ, क्या काम है यहाँ पे?
सर यहाँ पे हम लोग कॉलिंग करते हैं।
अच्छा
यहाँ ये हमारा जो है टेलीकॉलिंग रूम है, जहाँ पे हम लोगों से डील करते हैं।
अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया।
जी सर।
यानी कि वीडियो देख के अगर कॉल आते हैं तो आप ही लोग से पाला पड़ता है,
जी सर।
जी जी बिल्कुल सर।
है ना?
<laughs>
<laughs> कस्टमर सब ठीक से बात करते हैं?
जी सर।
एक्चुअली सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस आते हैं, क्या आता है यहाँ पे वीडियो देखने के बाद? आप लोग को तो पहले से भी आता होगा।
जी जी जी।
जी,
हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आपके पास कौन कौन सी मशीनें हैं।
मशीन है, इसीलिए मैंने सारी दिखा दी।
जी जी सर।
अब जबकि वो आधी अधूरी है, मशीनें बहुत हैं भाई, वीडियो लंबा हो जाएगा खामा खा।
बिल्कुल सर।
बहुत बढ़िया। और इधर का सेक्शन देखते हैं, इधर इधर में क्या काम होता है?
ये अकाउंट्स रूम है सर। जी जी जी।
अकाउंट्स रूम है। अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया। इधर भी एक रूम है और इधर भी एक रूम है। तो अभी लंच का समय है तो कुछ लोग अनअवेलेबल हैं, अपना लगता है कि बाहर लंच वगैरह कर रहे होंगे।
जी जी बिल्कुल।
और आइए यहाँ पे बाहर में और कुछ और अहम सवाल हैं जो कि मैं पूछूं। ये बता दें कि जो मशीनें आपकी होती हैं उनको ऑर्डर लेने का तरीका क्या है?
जी सर। सर ऑर्डर लेने के लिए आप हमारे पास आ, हमारा जो कांटेक्ट नंबर है उसे कांटेक्ट कर सकते हैं और साथ में आप कुछ अमाउंट देके बुकिंग कर दीजिए, मतलब 25% आप बुकिंग कर दीजिए, आपका मशीन अवेलेबल हो जाएगा सर।
अच्छा, और कहीं भी इंडिया के किसी कोने में पहुंचा देंगे?
किसी भी कोने से आप बुकिंग, बिल्कुल सर बिल्कुल, वो हमारा हम लोग कर देंगे सर वो चीज, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, जो मशीनें ले गए हैं यहाँ से लोग, उस पर क्या आपकी वारंटी सर्विस क्या अलग अलग मशीनों के लिए अलग अलग है या फिर एक ही पॉलिसी है?
जी नहीं सर, अलग अलग मशीन के लिए अलग अलग पॉलिसी है। जैसे आप पेपर कप का मशीन लेते हैं तो उसमें 5 साल का वारंटी रहता है सर।
अच्छा, सारे मशीनों पे ऐसा नहीं होता है।
जी सर। सारे मशीन पे ऐसा नहीं है।
तो इसलिए आपको एक मैंने आइडिया दे दिया कि अगर आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो भाई पच्चीस हजार पंद्रह हजार से भी बिजनेस शुरू कर सकते हैं और पंद्रह लाख बीस लाख से भी आप शुरू करेंगे तो यहाँ वो मशीनें मिल जाएंगी।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो आप पर्टिकुलर मशीनों के बारे में कॉल करके ज़रूर यहाँ पर पूछ लें और ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप एक बार यहाँ पर विजिट कर लेंगे तो बहुत तरह की यहाँ पे मशीनों को देख करके आपको भी आइडिया लग जाएगा कि आपके मुताबिक कौन सा बिजनेस जो है फिट बैठेगा। और बाकी तो हेल्प करने के लिए आप लोग तैयार ही हैं।
जी जी, कोई भी आते हैं हमारे यहाँ विजिट करते हैं तो वो मतलब आके सारा मशीन देख सकते हैं। यहाँ पे एक एक मशीन की प्रॉपर जानकारी दी जाती है, उसका प्रॉफिट बताया जाता है, कहाँ पे सेल करना है उसके लिए भी हम लोग हेल्प करते हैं सर, पूरा हमारा सपोर्ट रहता है।
जी। जी। चलिए, बहुत बहुत
बस यहाँ आने का देरी है, बस आए और मशीन देख के जाए, बाकी हम लोग है उसके लिए। आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, बस हम लोग है उनके लिए।
चलिए, बहुत अच्छे से आपने बताया।
बिल्कुल सर।
और दोस्तों अगले एपिसोड में और कुछ मशीनों के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो मैं लेकर आऊंगा, वन बाय वन बात करूंगा। एक ओवरव्यू मैंने दे दिया, पहली बार यहाँ पे मैं आया था और देखा कि बहुत सारी मशीनें हैं, किस किस टाइप की मशीनें यहाँ पे अवेलेबल है, कुछ दिखाने की भी कोशिश की। और भी जो आपके मशीन दिमाग में है आप उनसे पूछ सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में फिर किसी नए मशीन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।